Hello friends, I am Mankit. स्वागत है आपका अपने youtube channel mankit72 way to success पर। फ्रेंड्स, जैसा कि आप सभी जानते हैं, कोई भी नई अपडेट आती है मैं आपको जानकारी जरूर देता हूं। तो देखिए फ्रेंड्स, अभी के समय पर आपके लिए कुछ बहुत ही अच्छी अपडेट्स है, ठीक है, और आपके लिए बहुत बेनिफिशियल रहने वाली है। एज यूजुअल मैं आपको पहले ही बता देता हूँ। और देखिए प्रॉब्लम पता क्या रहती है, अभी आप लोगों को बता दिया तो बहुत से साथियों को तो ये ऑब्जेक्शन रहता है, सर ये बता रहे हो आप, ठीक है, इसमें से कौन सी वैकेंसी कितनी है। भाई जब वो सारा काम होता है ना, फिर बाद में ये कहते हैं सर इतनी जल्दी काम हो रहा है, हमें तो टाइम भी नहीं मिला, ये नहीं मिला, वो नहीं मिला। अभी तो ध्यान देते नहीं, ठीक है, फिर बाद में कहोगे सर इतनी जल्दी में काम कैसे हुआ। तो भाई अभी सारी जानकारी दे रहा हूँ, अगर बेनिफिट उठा सकते हो तो उठा लेना। ओके, तो चलिए, अगर चैनल पर नए हो भाई चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक एंड शेयर करें। इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ Haryana ग्रुप सी डी में चालीस हज़ार नई भर्तियाँ, CET 2024 Haryana पुलिस की भर्ती, ये वाली तो होगी एक का और भाई अभी एक की और बात चल रही है। आप लोग सोचोगे कि इतना एडवांस कैसे बता रहे हैं, तो भाई आपको एडवांस बहुत सारी चीज़ें बताई भी गई है और उसका रिजल्ट आप लोग देख भी चुके हो। और स्पेशली मेरे Haryana पुलिस वाले साथी, जिनको मैंने एडिशनल लिस्ट के बारे में नवंबर दिसंबर में ही बता दिया था, 21 दिसंबर को ही, और जब लिस्ट लगी तो उनको समझ में आया। दूसरा छप्पन सत्तावन का क्या कुछ मैटर चल रहा है अभी पता, देखिए अब इसका है ना, ये तो ऐसा हो गया, वो सार्वजनिक चीज़ हो गई है छप्पन सत्तावन। अगर आप जैसे वो कहते हैं ना क्रिकेट वाला काम, क्रिकेट वाला काम कहते हैं ना कि हाँ भाई क्या होगा, कोई भी मतलब कोई भी जाता हो, वो भी जिसने कभी बैट ना उठाया वो भी ये बोल देगा हाँ भाई इसमें तो ये होगा। तो छप्पन सत्तावन वाला मुद्दा तो ऐसा हो रखा है। ओके, और ग्रुप सी और डी भर्ती है भाई, और 20 ग्रुप, इन सभी के बारे में अपडेट देना दूंगा इस वीडियो में। अगर चैनल पर नए हो भाई सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है। अगर आप इंटरेस्टेड हो तो वीडियो को आगे देखें, नहीं तो भाई रहने देना, कोई इशू नहीं है। ओके, क्योंकि हो सकता है कई चीज़ें ऐसी बोल देता हूँ मैं, फिर वो कुछ साथियों को बुरी लग जाती है कि सर पढ़ने के लिए अभी से कह रहे हैं, है ना, एग्जाम से एक हफ्ते पहले कहना चाहिए तो, तो सब अच्छे हैं। फालतू की अभी अगर मैं बकवास करूँ कि हाँ भाई उसने ये बोल दिया, उसने ये बोल दिया, तो सब इंटरेस्टेड रहेंगे। चलिए तो स्टार्ट करते हैं भाई। जो साथी यहाँ तक पहुँचा है इट मीन्स वो इंटरेस्टेड है देखने के लिए कि क्या कुछ। सबसे पहले मुद्दा ये बताता हूँ, चालीस हज़ार पदों पर नई भर्ती। अभी इस पर है ना, जैसे ही मैंने ये लिखा है, कई साथी तो ऐसे हैं अभी से लग जाएंगे कि तो देखिए चालीस हज़ार पदों पर भर्ती। सबसे पहले तो वो चिल्लाएंगे जिनको ऑब्जेक्शन है भाई, भर्तियाँ आने पर भी ऑब्जेक्शन है, भर्तियाँ ना हो तो भी ऑब्जेक्शन है, ठीक है। मतलब उनका काम सिर्फ एक है, ऑब्जेक्शन से उनको कोई मतलब नहीं है, ठीक है। जो पढ़ने वाले हैं वो बे-, वो खुश होते हैं कि चलो भाई कोई उम्मीद जागी, ओके। लेकिन जिनको कुछ नहीं करना है, कमेंट सेक्शन में देख लेना अभी, पता चल जाएगा, क्योंकि इससे पहले भी मैंने एक बार वीडियो बनाई थी, तब भी उनका यही कमेंट रहता था और अब भी यही रहेगा। तो मैं आपको बता दूं, चालीस हज़ार भर्तियाँ भाई सी ई टी 2024 के थ्रू हो सकती है। जो अभी का पॉलिटिकल सिनेरियो है उसके अकॉर्डिंग मैं आपको अभी से अपडेट दे रहा हूँ ये। और जो साथी है ना, देखिए होली आप लोग बना चुके अच्छे से, अब जो अप्रैल और मई में जो पढ़ लेगा तो पढ़ लेगा, नहीं तुमसे नहीं होता कुछ, ठीक है, क्योंकि फिर होंगे डायरेक्ट एग्जाम्स, क्योंकि फॉर्म की प्रोसेस होगी, आपको पता है HSSC की प्रोसेस क्या रहती है क्या नहीं, कभी ये कम है कभी वो कम है, फॉर्म भरने में ही लगे रहोगे फिर, और फॉर्म भरकर हटोगे इतने दिन में फिर एग्जाम का शेड्यूल जारी हो जाए क्या पता, क्योंकि इनको बहुत कम समय में बहुत ज़्यादा काम करना है। ये बात अभी आपको सभी बोल रहे हैं लेकिन समझ में नहीं आएगी, तो इसलिए इस बात का ध्यान रखें। चालीस हज़ार पदों पर नई भर्ती आने वाली है, मैं आपको अभी से इन्फॉर्म कर रहा हूँ, जिसमें से दस हज़ार ग्रुप D की है और तीस हज़ार ग्रुप सी की है, ठीक है। अब इनमें से ये भी बता देता हूँ, कुछ तो जो बिल्कुल फिक्स है वो बता देता हूँ। लगभग साढ़े उन्नीस सौ वो एच पी एस सी वालों की है भाई, साढ़े उन्नीस सौ वैकेंसी है एच पी एस सी वालों की, असिस्टेंट प्रोफेसर, ठीक है। मेरे बहुत से साथियों को पता है लेकिन बात भी नहीं करेंगे इसकी। उन्नीस सौ साठ है या उन्नीस सौ पचास है, ऐसी कुछ है, एक्यूरेट तो भाई तब आ जाएगी, ठीक है, उसके अकॉर्डिंग देख लेना। दूसरा इसके बाद है भाई फार्मासिस्ट की वैकेंसी, यस फार्मासिस्ट की वैकेंसी, एम पी एच डब्ल्यू ये हेल्थ वालों की है भाई, ठीक है। स्टाफ नर्स की अभी मैं कुछ नहीं कह सकता, स्टाफ नर्स की अभी मैं कुछ नहीं कह सकता, ओके। और इन एम पी एच डब्ल्यू वालों को तो भाई पहले वालों को फीमेल को जल्दी से ज्वाइनिंग दे दी जाए तो सबसे बेस्ट है भाई, ठीक है, इनको जल्दी से ज्वाइनिंग दे दी जाए तो सबसे बेस्ट है। स्टाफ नर्स की वैकेंसी का मुझे नहीं पता है भाई, मैं आपको ऐसे ही बोल दूं, लेकिन फार्मासिस्ट की आएगी, एम पी एच डब्ल्यू की भी आएगी। उसके अलावा ग्राम सचिव की, जो आप लोग सोच रहे हो ना ग्राम सचिव की, अभी बता देता हूँ वैकेंसी आएंगी, जेई की वैकेंसी आएंगी। जो लोग सोच रहे हैं कि अभी ये तो काम हो गया, नहीं, ये सारी वैकेंसीज है। और जो इस बार वैकेंसी आएंगी ना वो ऐसे नहीं आने वाली कि किसी की तीस आ गई किसी की चालीस आ गई, नहीं भाई, किसी की हज़ार आएगी, ठीक है, किसी की चार हज़ार आएंगी, ऐसे आएंगी डिपार्टमेंट वाइज वैकेंसी। तो देख लेना अभी से अपना। लेवल पाँच की पोस्ट आएंगी, देखिए सबसे ज़्यादा पोस्ट आएंगी लेवल तीन की, फिर आएंगी लेवल पाँच और छः की, ये पोस्ट है, ये थोड़ी कम रहने वाली है लेवल छः की, लेकिन लेवल तीन और लेवल पाँच की अच्छी खासी पोस्ट आने वाली है। तो भाई आप लोग आपके ऊपर है, ठीक है। अब आधे से ज़्यादा तो इस बात पर रोने लग जाएंगे, पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। ये इन्होंने तो बता दिया चालीस हज़ार वैकेंसी आएगी, पढ़ना तो हमें है भाई, और किसको पढ़ना पड़ेगा। अब तक भी तो आज क्या हुआ, पाँच नंबर का क्या हुआ, ठीक है, इस चक्कर में। दूसरा छप्पन सत्तावन का क्या होगा, अरे छप्पन सत्तावन में रोल नंबर भी नहीं है। आधे से ज़्यादा दुनिया तो वो है जिनका रोल नंबर भी नहीं है भाई, उन्होंने एग्जाम भी नहीं दे रखा और वो इस बात की वेट करें छप्पन सत्तावन का क्या रहेगा। अब बताओ उनका क्या करें, पाँच नंबर मिले या ना मिले, लिस्ट में नाम भी नहीं आने वाला। कुछ साथियों को बुरी लग रही होगी ये चीज़ें, मैं बता रहा हूँ। पाँच नंबर मिले या ना मिले, ठीक है, पाँच नंबर का कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा कुछ साथियों पर, क्योंकि स्कोर ही इतना ज़्यादा है उनका कि पाँच नंबर का फ़र्क ही नहीं पड़ेगा। एक बात बताओ, ठीक है, किसी का अड़तालीस नंबर है, किसी का अड़तालीस नंबर है, छप्पन सत्तावन का उस पर क्या इफेक्ट पड़ जाएगा, मुझे ये बता दो बस। ग्रुप डी के पाँच नंबर मिले ना मिले उसका क्या फ़र्क पड़ जाएगा भाई, मिले ना मिले वो माननीय हाई कोर्ट का फैसला है, ठीक है। अब बात आपके हाथों में नहीं है, ये बात अब मानो, दस दिन बाद मानो, दो दिन बाद मानो या दस महीने बाद मानो, जब माननीय हाई कोर्ट के हाथ में बात है, अब जो जज डिसीजन लेंगे वही होगा। तो क्यों इस बात पर रो रहे हो, ठीक है, इस बात पर क्यों रो रहे हो फिर? अब डिसीजन तो आपके हाथ में नहीं है ना, जो आप लोग कर सकते थे आप लोग कर चुके। अभी के लिए मेरी तरफ से एक ही सजेशन है, अपनी स्टडी स्टार्ट कर दो, ठीक है, स्टडी स्टार्ट कर दो। चाहे आप वो पाँच नंबर आपको मिलते हैं नहीं मिलते हैं, देखिए हो सकता है पाँच नंबर हट जाए, ठीक है, हो सकता है नहीं हटे तो भी, लेकिन पढ़ना तो आपको पड़ेगा, ये मानो या ना मानो, बिना पढ़े तो आपका काम चलने वाला नहीं है। और वो पाँच नंबर वाली भी मैं तो उस मुद्दे पर बात इसलिए नहीं करता क्योंकि ऑलरेडी मैं अपना पूरा पक्ष रख चुका हूँ उसके बारे में, ठीक है। अब जो भी रहेगा आपको इन्फॉर्म भी कर देंगे भाई, उसमें कोई बड़ी बात थोड़ी है। लेकिन आप लोगों को ये कह रहा हूँ बार बार, आप लोगों को कई बार तो ये लगता है बस ज्ञान देने आ जाते हैं यहाँ, कोई नहीं भाई, ठीक है, वो टाइम की बात है, आपको पता चलेगा वो भी कि अभी जो आपको बोला जा रहा है वो हो गया नहीं। Haryana पुलिस वालों से पूछ लो, उनको बताई थी एक हज़ार प्लस की वेटिंग लगेगी, एडिशनल लिस्ट लगेगी, और वो भी उस वेटिंग के बाद, जो पहले वेटिंग थी ना उसके बाद लगी थी, पूछ लेना उनसे, लगी भी थी, सारा काम हुआ था, ठीक है। और उनको उस समय बता दिया जिस टाइम कोई बात भी नहीं कर रहा था। इक्कीस दिसंबर डेट थी जब मैंने बताया था, उस उस टाइम पर, उससे पहले एक बार नवंबर में बताया था, कोई Haryana पुलिस वेटिंग की एडिशनल लिस्ट की कोई भी बात नहीं कर रहा था। ये बात है ना कमेंट सेक्शन में देख लेना, जो Haryana पुलिस वाले अपने आप बता देंगे, और मैंने तब बता दी थी सभी को, ठीक है।
अभी की बता रहा हूँ भाई Haryana पुलिस की। देखिए ये तो मैंने आपको वैकेंसीज बता दी, इसके अलावा बहुत सारी वैकेंसीज है आपकी बहुत सारे डिपार्टमेंट में। उसके बाद नेक्स्ट भाई Haryana पुलिस भर्ती की एक चीज़ बता दूँ, एक तो ये अभी वाली है ना, इसका तो अभी फिजिकल स्टार्ट हो जाएगा, फॉर्म फिलअप हो रहे हैं, पता लग जाएगा कितने बच्चों ने अप्लाई किया है। दूसरा एक तो फिजिकल की बता दूँ, अप्रैल में ही है आपका। दूसरा बता रहा हूँ Haryana पुलिस की एक और भर्ती आ सकती है, एक और भर्ती। अब लोग सोच रहे होंगे एक और भर्ती की भाई पागल हो गए है क्या, अभी से कह रहे हैं। आपको बता रहा हूँ एक और भर्ती पाइपलाइन में है, ठीक है, उस पर कभी भी प्रोसेस स्टार्ट हो सकती है। तो अपना है ना पहले ही इतनी तैयारी रखो कि मैं अभी भी बता रहा हूँ, जिस तरह ये A L M S A के और इनके एग्जाम हुए थे ना, बच्चे रो रहे थे कि सर एकदम ऐसे एग्जाम ले लिया, दो दिन बाद लिस्ट निकाल दी, तीन बाद। अरे भाई अब तो सब कुछ अमेंडमेंट होकर भी ठीक होगा ना, तब भी रो पड़ोगे क्योंकि एग्जाम बहुत जल्दी लेने पड़ेंगे। और ऐसा नहीं है कि इनकी गलती है, मजबूरी है अब तो इनकी भी, आपका सिलेक्शन देना मजबूरी है। अगर आपको सिलेक्शन नहीं दिया तो भाई इनका सिलेक्शन नहीं होगा, मानते हो ये चीज़? तो मेरे भाइयों सबको कह रहा हूँ अपनी तैयारी स्टार्ट कर दो। जो Haryana पुलिस भर्ती की एक और कह रहा हूँ ना, वो किसके लिए है? CET 2024 वालों के लिए, उन कैंडिडेट के लिए जो नए आए हैं भाई, जो जुलाई 2022 तक नहीं थे एप्लीकेबल और उन वो नए आए हैं, उनके लिए कह रहा हूँ मैं, ठीक है। आपको लगता है बस ऐसे ही कह दिया, आपके लिए ऑप्शन दिया जाएगा। CET 2024 इसीलिए है कि आपके लिए नौकरियां मिलें। ओके, एक सिर्फ ग्रुप D का अभी तक डाउटफुल हूँ मैं कि वो 2000 ये जो अभी हुआ था 2023 वाला, इसमें से मिलेंगी, ठीक है। जो अभी ग्रुप D का एग्ज़ाम हुआ था ना, उसमें से 10,000 और वैकेंसी है ग्रुप D की, वो निकाल लेंगे या फिर नए से, वो एक डाउटफुल केस है, उसके अलावा कुछ भी डाउट नहीं है, ठीक है। अभी बता रहा हूँ, मानना है मानो, नहीं मानना है मत मानो। उसके बाद ग्रुप D कट ऑफ भाई, ये तो कई बार बता चुका है, इसके बारे में तो क्या ही बात करनी है, ठीक है। लगभग ये लगाकर चलिए 5000 पदों पर अभी जो है सेकंड वेटिंग प्लस जो बचे हुए हैं वो मिलाकर लगभग 5000 पदों की ओर है। अपना आप लग, हिसाब लगा लो कट ऑफ कितनी कम हो जाएगी। और अगर 5 अंक हट गए तो आपको और भी आइडिया हो, आ गया होगा कि कितनी कम होगी। कमेंट सेक्शन में आप भी बताएं, या फिर एक काम करो अपना स्कोर बता दो कमेंट सेक्शन में। ग्रुप D का है ना, अपना स्कोर बता दो, मैं साथ में बता दूंगा कि चांसेज है या नहीं है। ओके, ग्रुप D का अपना स्कोर मान लीजिए आपके फिफ्थ आपके है 73, और साथ में कैटेगरी बता देना, जनरल से हो, यू ओके, एससी से हो, मतलब ईएसएम हो, जो भी अपनी कैटेगरी बता देना। उसके बाद नेक्स्ट जो पूछ रहे थे सर चालीस हज़ार भर्ती किन पदों पर आएगी, भाई ग्रुप सी और डी की है। इनमें से एक HPSC की भी कुछ वैकेंसी है जो ग्रुप बी की है आपकी, उनमें से उन्नीस सौ साठ है यार, साठ है या पचास, देख लेना आप कितनी करेंगे ये, ठीक है। तो एक HPSC की ये है, इसके अलावा और भी भर्ती है, तो ये उनको कंप्लीट निकाल लेंगे अभी के अभी, विधानसभा से पहले उनको निपटा देंगे ये। अब आपके ऊपर है, आप लोग प्रिपरेशन करना चाहोगे या नहीं। ये भाई कॉमन कैडर वालों का मैं बता दूं, आपका जो है पोर्टल रेडी है ऑलमोस्ट। अभी एक छोटी सा डाउट है भाई, एक छोटा सा डाउट है। देखिए वैसे तो तीन दिन के लिए पोर्टल खुलेगा, सबको पता है, थ्री डेज के लिए पोर्टल खुलने वाला है, सबको पता है। लेकिन उसमें भी गड़बड़ क्या है कि अगर एक से दो डिसीजन दिन में डिसीजन आने वाला है तो उन्हीं के साथ सभी का एक साथ हो जाए भाई, सभी को प्रेफरेंस का ऑप्शन साथ में मिल जाए, ये भी तो बात है ना कॉमन कैडर वालों को, क्योंकि और भी तो आएंगे अभी। जो छब्बीस सौ है उनमें से लगभग बाईस सौ तो वही मिलेंगे ना, या तो सभी को एक साथ ऑप्शन मिल जाए। तो थोड़ा सा इस पर देखते हैं अब क्या डिसीजन लिया जाता है। सिर्फ ये मैटर रहता है ग्रुप डी कॉमन कैडर वाले पोर्टल का, ठीक है। मान लीजिए अगर डिसीजन एक दो दिन में जो रिजर्व रखा हुआ है वो आ जाए ना पाँच नंबर वाला, तो सभी का कॉमन कैडर का नहीं तो नोटिस आ जाएगा आजकल में। अगर मान लीजिए ये हुआ ना कि डिसीजन थोड़ा लेट होगा तो हो सकता है फिर आपका आज कल मतलब इसी वीक में नोटिस आ जाए, और क्या होता है मैं वीडियो बना रहा हूँ इसके साथ ही आ जाए, कि ऐसा कि आपने बहुत बार देखा मेरे साथ होता भी है ऐसा, आपको बताता हूँ और साथ में ही वो अपडेट भी आ जाता है। एक भाई मेरे साथी है जो पहले वाले Haryana पुलिस भर्ती वाले, उनको बता दूँ एडिशनल लिस्ट वाले कि आपकी सेकंड जो वेटिंग थी ना, सेकंड एडिशनल लिस्ट, फर्स्ट और सेकंड दोनों को पता है ना, उन पर काम चल रहा है जो एब्सेंट थे, ठीक है, तो उनको मौका मिल रहा है तीन नोटिस का, तीन नोटिस दिए जाते हैं भाई कि उसके बाद वो केस ना कर सकें, आपकी नौकरी पर कोई प्रॉब्लम ना आए, इस वजह से थोड़ा सा टाइम लग रहा है। इसी वजह से जो लास्ट में आए थे ना कैंडिडेट्स, फीमेल कैंडिडेट थे, उनका नहीं हो पाया था, तो इसीलिए थोड़ी प्रोसेस में टाइम लग रहा है। थोड़ा सा आप वेट कीजिए, आपका काम कंप्लीट होगा। सीट है भाई वैकेंट, टेंशन ना लो, सीट है वैकेंट, ठीक है। लेकिन हाँ, जो अब वाला फॉर्म है ना Haryana पुलिस का, वो भी भर दो भाई, अब वाला भी Haryana पुलिस का फॉर्म भर दो भाई। मेरा मानना ये है, चाहे छप्पन सत्तावन हो, चाहे आप Haryana पुलिस वाले हो जो भी एडिशनल लिस्ट वाले, चाहे आपका कोई भी एग्ज़ाम हो, ओके, जिनकी ज्वाइनिंग नहीं हुई है ना, वो अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट कर दो दोबारा से, जो कुछ होगा देखी जाएगी, लेकिन आप लोग अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट कर दो। ओके, बीस ग्रुप की ओर बता देता हूँ भाई, आपको और डी ग्रुप वालों को किसी तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं है। कभी ये सोचो कि हमारी टेम्परेरी ज्वाइनिंग है, कोई मैटर नहीं है भाई, आप लोग टेंशन फ्री रहो। सारी चीज़ें आपको बता दिया, कुछ रह गया हो तो कमेंट सेक्शन में पूछ लेना। बाकी आपका क्या कहना है, मैंने तो आप आपके सामने अपने व्यूज रख दिए हैं।
ठीक है, कमेंट सेक्शन में आप लोग कह सकते हो। ओके, मिलते हैं next video. Subscribe mankit72, Telegram mankit72, bell icon press करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। धन्यवाद, आपका दिन शुभ।